Hello students, our today's topic is biases and confounders in epidemiological studies. तो हमने जब case control study and cohort study पढ़ा था तब भी हमारे पास में bias आया था और confounders भी आए थे, ठीक है। तो ये थोड़ा टॉपिक जो है bias confounders क्या हैं और इनको कैसे सॉल्व करते हैं, ये सी चीज़ें जो है थोड़ी कंफ्यूजिंग रहती हैं, इसलिए हम ना इनको साथ में लेकर के चलेंगे तो हमें इनके बीच में डिफरेंसेस पता लगेंगे और हमें पता भी चलेगा कि एक्चुअली होता क्या है, ठीक है। तो हमारे पास में एपिडेमियोलॉजिकल स्टडीज़ में दो चीज़ें हमारे पास हैं कि इन स्टडीज़ में क्या तो प्रॉब्लम्स है, उनके सॉल्यूशन क्या हैं। तो प्रॉब्लम हमारे पास आती है एपिडेमियोलॉजिकल स्टडी में, एक प्रॉब्लम तो होती है हमारे पास में सैम्पलिंग एरर की प्रॉब्लम, उसको हम सोल्व करने के लिए सैम्पल साइज इंक्रीज करते हैं तो सैम्पलिंग एरर सॉल्व होती है। दूसरी एरर आती है हमारे साथ bias क्या चीज़ है। तीसरी चीज़ आती है हमारे पास में confounders क्या चीज़ है, और इनके सॉल्यूशन के लिए हमको ये चार चीज़ें करनी है। तो पहला तो सैम्पल एरर है, सैम्पल सैम्पलिंग साइज इंक्रीज करके हो जाता है। इनके सॉल्यूशन के लिए हम Blinding करते हैं, Matching करते हैं, randomization करते हैं। तो आप कभी भी जब पढ़ें तो आपको ये याद होना चाहिए कि bias एंड confounders तो हमारी प्रॉब्लम है स्टडी की, Blinding, Matching और randomization ये हमारे सॉल्यूशंस हैं स्टडी के, ठीक है। तो इस तरीके से हमारे को इसको लेके चलना है। अब हम इसको आगे चलते हैं लेके। पोटेंशियल एरर्स जो है एपिडेमियोलॉजिकल स्टडी में नंबर वन है रैंडम एरर, जिसको हम सैम्पलिंग एरर कहते हैं। इसके अंदर हमने या तो कोई केस या कंट्रोल गलत सेलेक्ट कर लिया, ठीक है, तो यानी कि हम हमारे पास में case control study में जो एक्सपोजर था उसकी जगह दूसरे एक्सपोजर वाला पेशेंट हमने ले लिया, या आउटकम जो हमको लेना था, यानी कि जो जिस जिसके अंदर हमको जो डिजीज़ वाला पेशेंट लेना था उसकी जगह हमने किसी दूसरी डिजीज़ का पेशेंट गलती से इंक्लूड कर लिया, तो वो हमारा जो है गलत हो जाएगी स्टडी। या हमारी सैंपल साइज़ बहुत कम है, इतनी कम सैंपल साइज़ पे हमने स्टडी की है कि मतलब उसको हम पूरी पॉपुलेशन पे उसको हम अप्लाई नहीं कर सकते, तो उसके लिए फिर हमारे को सैम्पलिंग साइज इंक्रीज करनी पड़ती है। और फर्स्ट जो प्रॉब्लम है रॉन्ग केस और कंट्रोल सेलेक्ट कर ली तो उसको हमको रॉन्ग केस एंड कंट्रोल को सेलेक्ट ना करें, मतलब हम देख करके करें स्टडी उसमें, तो ये तो सैम्पलिंग एरर का हो जाता है। दूसरी जो है वो आती है सिस्टमेटिक एरर्स, जिसको हम bias बोलते हैं। तो ये क्या चीज़ होती है कि हमारे पास केस भी हमने सही लिए है, सैंपल सही लिया, कंट्रोल भी हमने सही लिया, लेकिन फिर भी हमारे डिफरेंट रिजल्ट्स आ रहे हैं, हमारे रिजल्ट सही नहीं आ रहे। तो क्या है कि bias क्या है? Bias can be any systematic error that occur mainly during data collection, compilation, analysis and interpretation. तो डाटा कलेक्शन करते समय हम कोई गड़बड़ कर दें, या कंपाइल करते समय कुछ गलती कर दें, या एनालिसिस करते समय गलती कर दें, या इंटरप्रिटेशन करते समय गलती कर दें, तो उस गलती की वजह से जो स्टडी में जो इफेक्ट आएगा, जो डिफरेंट आएगा, जो डिफरेंस आएगा या जो रिजल्ट गलत आएगा, उसको हम bias बोलेंगे। मेनली तीन तरह के bias हमारे पास में होते हैं, ठीक है। तो bias क्या है वो ये, it is an systematic error in the determination of an association between risk factor and disease. तो हमारा एम क्या है स्टडी का, रिस्क factor डिजीज में एसोसिएशन एस्टेब्लिश करना, अब वो हमारा गलत आ जाए, ठीक है, तो वो उसमें एरर आ जाए, यही है bias, ठीक है। तो तीन तरह के bias है, subject bias, investigator bias and analyser bias. Subject bias में तो क्या होगा कि जो हमारा स्टडी सब्जेक्ट है उसकी कुछ गलती निकल रही है, उसकी तरफ से प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है। तो एरर जो है इंट्रोड्यूस्ड बाय स्टडी सब्जेक्ट, जैसे कि Hawthorne bias, जिसको अटेंशन bias कहते हैं। पेशेंट को ये पता लग जाता है कि मेरे ऊपर ध्यान जा रहा है, मेरे ऊपर ध्यान दिया जा रहा है, तो उसका एटीट्यूड चेंज हो जाता है, अटेंशन bias उसको कहते हैं। एक होता है रिकॉल bias. रिकॉल bias मतलब कि जो हमारा केस है वो याद ही नहीं कर पा रहा क्या प्रॉब्लम थी, है ना, उसको क्या, कहाँ एक्सपोजर हुआ था, उसको याद ही नहीं है कुछ भी। दूसरा होता है हमारा इन्वेस्टिगेटर bias. तो इन्वेस्टिगेटर जो है स्टडी में, उस इन्वेस्टिगेटर ने कुछ एरर इंट्रोड्यूस कर दिया, जैसे उसने सिलेक्शन करा, case control का सही सिलेक्शन नहीं किया, selection bias हो गया, तो इन्वेस्टिगेटर की गलती है। और एक होता है एनालाइजर bias, तो हमारे स्टडी के डाटा को जो एनालिसिस कर रहा है वो कुछ गलती कर जाए, उसको कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन पता लग जाए जो उसको लगे कि यार ये जो हमारा एनालिसिस आ रहा है इसको मैं इस इन्फॉर्मेशन से मॉडिफाई कर सकता हूँ, अब वो अपनी मनमर्जी से मॉडिफाई कर दे, तो एनालाइजर bias हो जाएगा वो। तीन तरह के bias हैं बेसिकली, इनमें कई टाइप होते हैं। मतलब जैसे सब्जेक्ट bias में आपको दो मिल रहे हैं ना, Hawthorne, रिकॉल, इन्वेस्टिगेटर में selection bias, जैसे एनालाइजर bias में भी information bias हो सकता है। तो इसके और मल्टीपल टाइप्स होते हैं, पर ये बेसिक तीन टाइप होते हैं। अब इंपॉर्टेंट बायसेज क्या है? Apprehension bias, Hawthorne bias, memory या recall bias, selection bias, interviewer bias, late time bias, Neuman bias, berkesonian bias, information bias. ये अलग अलग टाइप्स हैं, इंपॉर्टेंट कुछ बायसेज हैं जो हमारे को पढ़ने हैं, है ना। तो apprehension bias क्या है? ठीक।
चिंता की वजह से, apprehension की वजह से क्या होता है, सब्जेक्ट, जिस स्टडी सब्जेक्ट के कुछ पैरामीटर्स चेंज हो जाते हैं, जिससे पल्स और बीपी चेंज हो जाता है। अभी क्या होता है, जैसे आपने कभी नाम सुना हो तो एक शब्द आता है white coat hypertension. White coat hypertension, white coat hypertension किसको बोलते हैं कि जब पेशेंट किसी डॉक्टर को दिखाने जाता है तो स्पेशली उसी समय उसी टाइम उसका बीपी बढ़ा हुआ मिलता है हमारे को, इसको हम वाइट कोट हाइपरटेंशन बोलते हैं, ठीक है ना। या घबराहट से उसका पल्स बढ़ जाता है, अस्पताल में जब भी कोई मरीज जाता है तो उसके आधी तो पल्स इसलिए बढ़ जाती है, उसको डर लगा हुआ होता है, है ना, तो इसको apprehension bias बोलते हैं। दूसरा है Hawthorne bias, जिसको अटेंशन bias कहते हैं। ये क्या होता है कि सब्जेक्ट का जो बिहेवियर है वो चेंज हो जाएगा जब उसको पता लगेगा कि दे आर बीइंग ऑब्जर्व्ड। तो ऐसे जनरली ये cohort study में देखने को मिलता है, क्योंकि कोहोर्ट में हम फॉलोअप स्टडी करते हैं ना, ऑब्जर्व करते हैं पेशेंट को, ऑब्जर्वेशन स्टडी तो है, ऑब्जर्वेशन स्टडी है ना, तो उसका बिहेवियर चेंज हो जाता है, ठीक है। दूसरा मेमोरी और रिकॉल bias, जो कि हम केस कंट्रोल में पढ़ चुके हैं। तो केस को, cases are more likely to remember exposure than control. अब एक आदमी इसको बीमार हुआ, उसको आप पूछोगे कि तुम्हारे को क्या लगता है कि तुम्हें क्या क्या चीज़ें एक्सपोज हुई हुई जिसकी वजह से तुम्हें बीमारी हुई, तो वो अपना दिमाग लगा लेगा, वो खुद ही अपने आप सोचता रहेगा यार मैंने ऐसा किया इसकी वजह से मैं बीमार हो गया। पर कंट्रोल से आप पूछोगे तो कंट्रोल को एक्सपोजर के बारे में याद नहीं होगा, क्योंकि उसको कुछ हुआ ही नहीं है ना प्रॉब्लम, इसलिए। इसके बाद में जैसे selection bias, तो selection bias जो हमने लिया है, सही केस सेलेक्ट नहीं किया या सही कंट्रोल सेलेक्ट नहीं किया, ठीक है, करेक्टर्स में डिफरेंस आ गए, तो ये selection bias होती है, क्योंकि इन्वेस्टिगेटर ही सेलेक्ट करता है पॉपुलेशन से, इसलिए इसमें इन, इसको इन्वेस्टिगेटर bias में डाला है हमने। देन interviewer bias, तो इंटरव्यूअर टाइप bias जो है, इंटरव्यूअर को अगर पता है कि कौन केस और कौन कंट्रोल है, तो वो इंटरव्यूअर क्या करेगा, केस के साथ ज़्यादा समय बिताएगा, या वो bias हो जाएगा कि यही हमारा मरीज है तो इसके बारे में उसको ढंग से पूछेगा, और कंट्रोल में तो उसको पता है इसको बीमारी नहीं है तो उसको ढंग से उससे इंटरव्यू नहीं पूछेगा, सवाल नहीं पूछेगा, तो ये interviewer bias हो जाएगा, ठीक। एक होता है लीड टाइम bias, तो ये लीड टाइम bias जो है ये हम पढ़ेंगे जब हम स्क्रीनिंग ऑफ डिजीज पढ़ेंगे तब आएगा लीड टाइम bias. तो इसमें क्या होता है कि जो सर्वाइवल टाइम है उसका हम ओवर एस्टिमेट कर लेते हैं। क्या होता है सर्वाइवल टाइम, जैसे कि एक लीड टाइम होता है क्या, वैसे थोड़ा सा मैं बता देता हूँ आप लोगों को यहाँ पर कि जैसे मान लो कैंसर का पेशेंट है जिसको सन 2020 में हमने कैंसर डायग्नोस किया और आज 2023 तक वो तीन साल वो सर्वाइव कर रहा है, है ना। अगर इसी पेशेंट का जो डायग्नोसिस है वो सन 2015 में हो जाता है ना, 2020 की जगह 15 में हो जाता है, यानी पाँच साल पहले हो जाता, तो उसका सर्वाइवल टाइम कितना हो जाता, एट ईयर्स हो जाता आज तक अगर वो सर्वाइव करता तो। तो एट ईयर सर्वाइवल टाइम हो जाता उसका, अगर उसका जल्दी डायग्नोसिस हो जाता। उसका डायग्नोसिस लेट हुआ, 2020 में हुआ, तो सर्वाइव उसने किया थ्री ईयर।
तो यहाँ पे जो फाइव ईयर का डिफरेंस आया ना, ये हमारा लीड टाइम bias है, क्योंकि एक्चुअल में तो उसने सर्वाइव उतना ही किया जितना उसको करना है, लेकिन हम उसको मानते हैं, हमारी मेहनत मानते हैं, हम ये मानते हैं कि हमने हमारी मेहनत से पता किया, हमने लीड टाइम निकाल दिया उसका डायग्नोसिस करके, तो इसको लीड टाइम bias बोलते हैं। देन उसके बाद में आता है Neuman bias, या इसको प्रिविलेंस इंसिडेंस bias कहते हैं। तो ये क्या चीज़ है कि bias due to missing of fatal cases, mild cases, silent cases, cases of short duration. तो जब भी हम क्रॉस सेक्शनल स्टडी करते हैं, क्रॉस सेक्शनल स्टडी से हम प्रिवेलेंस निकालते हैं, तो उस समय क्या होता है कि हम क्रॉस सेक्शनल स्टडी में एक पर्टिकुलर पॉइंट पर, एक पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम पर हम क्या कर देंगे कि कितने केसेज हैं पॉपुलेशन में, उन पर हम उसके सैंपल पर हम स्टडी कर लेते हैं। सपोज उस समय कोई ऐसी डिजीज है जो वो शॉर्ट ड्यूरेशन की थी, वो हमारे को उस पॉपुलेशन में नहीं मिली, या कुछ माइल्ड केस थे या साइलेंट केस थे जिनको हमने केस नहीं माना, है ना, उनको हमने पेशेंट माना ही नहीं, उन पर स्टडी नहीं की, या फेटल केस थे जो मिस कर गए उस दौरान, है ना, तो उसकी वजह से जो bias होता है उसको हम Neuman bias कहते हैं। इसके बाद में confounders हैं, confounder भी bias हो सकते हैं। और confounders क्या होते हैं? confounder ऐसा factor होता है जो हमारे एक्सपोजर यानी कि रिस्क factor के साथ भी जुड़ा हो और हमारी डिजीज या हमारी आउटकम के साथ भी जुड़ा हो, दोनों के साथ अलग-अलग रिश्ता है इसका, ठीक है। तो ये रिश्ता क्या कहलाता है? ये रिश्ता confounder कहलाता है। अब इसमें क्या होगा, इसके अंदर जैसे कि मान लो अल्कोहल पीते समय ज़्यादातर लोग सिगरेट पीते हैं, ठीक है, और उन पर्सन को अगर कोई स्टमक का कैंसर हो गया तो स्टमक का कैंसर अल्कोहल से भी रिलेटेड हो सकता है और सिगरेट स्मोकिंग से भी कैंसर रिलेटेड हो सकता है। तो अल्कोहल और सिगरेट का भी आपस में संबंध है और कैंसर और सिगरेट का भी आपस में संबंध है, ठीक है। तो ये जो रिलेशन है ये दोनों ग्रुप में मिल रहा है हमारे को, अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूटेड है, हमको ये नहीं पता है कि कितना कितना इक्वली डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है, है ना। एक्सपोजर में हो सकता है सारे लोग अल्कोहल के साथ सिगरेट नहीं ले स-, नहीं लेते हो, और आउटकम में भी जिनके साथ कै-, स्मोक, स्टमक कैंसर हो और उनमें सभी में सिगरेट स्मोकिंग की हिस्ट्री ना हो, तो इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं होता यहाँ पे, इसको confounder कहते हैं हम। Next है berkesonian bias. Berksonian bias क्या है? Hospital admission रेट bias बोलते हैं। तो हॉस्पिटल रेट bias की एडमिशन रेट bias क्या है कि हर बीमारी का जो केसेज है रोज़ फिक्स केस एडमिट नहीं होते हैं, हर दिन अलग-अलग रेट होती है एडमिशन की पेशेंट की, ठीक है। और इसकी वजह से हमारे पास जब अलग दिन अलग-अलग पेशेंट आएंगे, अलग-अलग तरीके के पेशेंट आएंगे, ठीक है, तो हम जो है, अ, पेशेंट के लिए कौन, जो हमने डिजीज चुनी स्टडी के लिए, स्टडी करने के लिए हमने कोई डिजीज चुनी है अगर, तो क्या होगा ना कि उसके केसेस हमको आज ज़्यादा मिल रहे हैं, कल हमको कम मिल रहे हैं, फिर मान लो परसों हमको और ज़्यादा मिल गए, तो अलग-अलग हॉस्पिटल रेट हमारे पास में रहेगी इसमें, ठीक है। और ये क्या कहता है कि this result if the rate of admission from general population is different from people with.
अगर हमारे पास सस्पेक्टेड रिस्क factor के पेशेंट कम हैं या जो डिजीज़ हमने इन्वेस्टिगेशन इन्वेस्टिगेशन करना चाह रहे हैं उसके पेशेंट हमारे पास में कम है, ठीक, या हम जब case control study में जब कोई एक डिजीज़ चूज़ करते हैं, हम case control study में जो कंट्रोल कैसे चूज़ करते हैं ना, केस में तो हम जो पेशेंट है जिस डिजीज़ को स्टडी कर रहे हैं उसको ले लेते हैं, कंट्रोल में हम क्या करते हैं उसी पेशेंट उसी हॉस्पिटल में किसी दूसरी बीमारी के पेशेंट्स को हम ले लेते हैं, है ना। तो जो दूसरी बीमारी के पेशेंट है वो भी मान लो अलग अलग दिन अलग अलग लोग एडमिट हो रहे हैं, है ना, किसी दिन ज़्यादा हो रहे हैं किसी दिन कम हो रहे हैं, तो हमें रोज़ अमाउंट में केसेस भी बराबर नहीं मिल रहे और कंट्रोल भी हमको पूरे नहीं मिल रहे, तो इसकी वजह से जो bias अराइज होगा उसको के हम बोलेंगे berksonian bias. एक इसके बाद आता है हमारे पास information bias, जिसको cohort study में किया जाता है। और इसका मतलब क्या होता है, जो केस या इन्विजिलेटर है अगर उसको डिजीज या रिस्क factor का नॉलेज है तो उसकी वजह से जो है स्टडी में bias आएगा, उसे हम information bias बोलेंगे, ठीक है। Then bias को कैसे कम किया जाए, तो bias को कम करने के तरीके क्या है, सिंगल Blinding, डबल Blinding और ट्रिपल Blinding, ठीक। सिंगल Blinding में क्या है, जो स्टडी का सब्जेक्ट है उसको ये नहीं बताते कि आपको क्या ट्रीटमेंट मिल रहा है, ठीक। तो इससे सब्जेक्ट bias कम हो जाता है, सब्जेक्ट को पता नहीं होता कि मुझे क्या ट्रीटमेंट मिल रहा है, है ना। उसको एक को ट्रीटमेंट दे देते हैं कैप्सूल में और एक को कैप्सूल में कोई न्यूट्रल मेडिसिन डाल देते हैं, कोई न्यूट्रल सब्सटेंस डाल देते हैं, उसको पता नहीं होता, तो इसलिए उसको जो apprehension या इस तरह की चीज़ें नहीं होंगी, है ना, तो सब्जेक्ट bias नहीं होगा। दूसरा होता है डबल Blinding. डबल Blinding में स्टडी का जो सब्जेक्ट है वो और इन्वेस्टिगेटर जो है दोनों को पता नहीं होता कि सब्जेक्ट को क्या ट्रीटमेंट दिया जा रहा है, तो इससे सब्जेक्ट bias भी मिनिमाइज हो जाएगा और इन्वेस्टिगेटर bias भी मिनिमाइज हो जाएगा। ट्रिपल Blinding में स्टडी का जो सब्जेक्ट है वो इन्वेस्टिगेटर एनालाइजर तीनों को पता नहीं होता कि क्या ट्रीटमेंट सब्जेक्ट ले रहा है, तो इससे सब्जेक्ट bias भी मिनिमाइज होगा, इन्वेस्टिगेटर bias भी मिनिमाइज होगा, एनालाइजर bias भी मिनिमाइज हो जाएगा। तो ये हम bias को कम करने का तरीका है। इसके बाद हम आते हैं तो bias को कम करने के लिए हमने क्या किया, Blinding की, ठीक है। अब आते हैं हमारे पास confounders. तो confounders को कम करने के लिए हम क्या करेंगे ये देख लेते हैं। तो पहले तो confounders है क्या, तो any factor that is associated with both exposure and outcome, यानी कि बीमारी के रिस्क factor यानी एक्सपोजर से भी जुड़ा हुआ है और आउटकम से भी जुड़ा हुआ, उसको हम confounders बोलते हैं। And having independent effect in causation of outcome, और इस confounder का आउटकम प्रोड्यूस करने के लिए एक इंडिपेंडेंट इफेक्ट है, मतलब ये खुद भी आउटकम को प्रोड्यूस कर सकता है, इसकी खास बात है। तो ये खुद भी एक रिस्क factor होगा अपने आप में, इसका मतलब अनइक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड होगा स्टडी एंड कंट्रोल ग्रुप के अंदर।
एक्सपोजर एंड आउटकम दोनों से जुड़ा हुआ होगा। जैसे इसोफेजियल कैंसर के लिए अल्कोहल एंड स्मोकिंग है ना, अभी मैंने एक एग्जांपल बताया था, जैसे अल्कोहल और स्मोकिंग इसोफेजियल कैंसर के लिए दोनों के लिए रिस्क factor है। अल्कोहल भी रिस्क factor है इसोफेजियल कैंसर का, स्मोकिंग भी रिस्क factor है। और जो लोग अल्कोहल पीते हैं, अगर उनमें आप स्मोकर्स भी ले लोगे तो आपकी स्टडी में गड़बड़ आ जाएगी। आपको ये नहीं पता चलेगा कि इसोफेजियल कैंसर प्योरली अल्कोहल की वजह से हुआ या स्मोकिंग की वजह से हुआ। तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमको यहाँ पे ऐसे लोगों को स्टडी में से हटाना पड़ेगा जो स्मोकिंग करते हैं। तो हम क्या एक एक पेशेंट को पकड़ पकड़ के पूछेंगे और उसको मैच करेंगे कि तुम स्मोकिंग करते हो कि नहीं करते हो, उनको फिर हम सिस्टम से हटाते जाएंगे। जैसे एज और लाइफ स्टाइल जो है नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ के लिए होता है। कोई भी नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ लो, डायबिटीज़ लो, हाइपरटेंशन लो, तो एज बढ़ने के साथ हाइपरटेंशन डायबिटीज़ के लाइफ तो चांसेस बढ़ते हैं। लेकिन लाइफ स्टाइल भी नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ के लिए इंपॉर्टेंट है कि आपकी लाइफ स्टाइल सेडेंटरी है क्या, है ना। तो ये दोनों factor नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ के लिए हो गए। उसके बाद में जैसे एज बढ़ने के साथ साथ आदमी एक्सरसाइज नहीं कर पाता उतनी, है ना, मसल्स फैटीग होती है जल्दी। तो एज और लाइफ स्टाइल में एज बढ़ने के साथ साथ इंसान की एक्टिविटीज़ कम हो जाती है, फिजिकल एक्टिविटीज़ कम हो जाती है। तो ये बात एज के साथ भी जुड़ी हुई है। और नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ एज बढ़ने के साथ नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ होने के चांसेस रहते हैं और लाइफ स्टाइल जो है उसकी वजह से भी नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ होती है। तो दोनों एक ही साथ जुड़े हुए हैं, है ना। ये confounder हो गया। जैसे मैटरनल एज और बर्थ ऑर्डर को डाउन सिंड्रोम के साथ ले लो, मैटरनल एज इंक्रीज होगी तो डाउन सिंड्रोम होने के चांस रहते हैं बिल्कुल। और अगर बर्थ ऑर्डर जितना लेट बर्थ ऑर्डर होगा, पहले बच्चे और चौथे बच्चे में से फोर्थ बच्चे में डाउन सिंड्रोम होने के चांसेस ज़्यादा होंगे। तो ये दोनों चीज़ें डाउन सिंड्रोम के साथ जुड़ी हुई हैं और दोनों चीज़ें आपस में भी जुड़ी हुई हैं, मैटरनल एज और बर्थ ऑर्डर। तो जितनी मैटरनल एज ज़्यादा होगी, बर्थ ऑर्डर, बर्थ पहले बर्थ ऑर्डर और फोर्थ बर्थ ऑर्डर के लिए obviously maternal age fourth birth order में ज़्यादा होगी, है ना। confounder जो हैं नॉन भी हो सकते हैं और अननोन भी हो सकते हैं। जैसे ये जो जितने एग्जाम्पल लिए ये सब नॉन है, ये तो हमें पता है। कोई ऐसा confounder हो जो हमें पता ही नहीं हो और वो पहले से उसके पास में हो और हम जानते ही नहीं हो, स्टडी में बाद में मालूम पड़े अपने को, है ना। तो नॉन एंड नॉन दोनों हो सकते हैं। अब इसके लिए हम confounder को कैसे कम करें, तो मोस्ट आइडियल मेथड तो randomization है। हम जो स्टडी में सब्जेक्ट और दो ग्रुप लेते हैं ना, केस ग्रुप कंट्रोल ग्रुप या एक एक्सपेरिमेंट ग्रुप और एक हमारा प्लेसिबो ग्रुप, तो उसमें जो लोग लें वो लोग हम कैसे लें, वो लोग हम ऐसे ले लें रेंडमली किसी को भी, तो हमको ये नहीं पता उसमें कि कौन पर्सन जो है किस confounder के साथ है, हमने रैंडम लोगों को ले लिया। या फिर हम रिस्ट्रिक्शन कर सकते हैं, है ना, स्टडी में कोई पर्टिकुलर करेक्टर वाले लोगों को हटा दे जिससे लगता हो कि confounder हो सकता है। Matching करते हैं जो कि हम case control studies में ऑलरेडी पढ़ पढ़ चुके हैं, एक एक को मैच करो आप।
स्ट्रेटिफिकेशन भी किया जा सकता है लार्ज स्टडीज़ में। स्ट्रेटिफिकेशन करने के लिए हम क्या करेंगे, एक कोई भी जो करेक्टर है, जैसे एज, हमने जेंडर का करेक्टर ले लिया, सेक्स का करेक्टर ले लिया, तो हम क्या करेंगे, स्टेटा बना देंगे कि मेल का स्टेटा और फीमेल का स्टेटा अलग बना दिया। अब मेल में हम randomization अलग कर देंगे और फीमेल में randomization अलग कर देंगे, इस तरीके से कर सकते हैं। एज ग्रुप है तो एज ग्रुप के तीन चार स्टेटा बना दो आप कि एक से पंद्रह साल की उम्र, सोलह से तीस साल की उम्र, इकतीस से पैंतालीस साल की उम्र, फिर फोर्टी सिक्स से सिक्सटी ईयर की एज, ऐसे चार स्टेटा बना दो अलग अलग, फिर इन चारों स्टेटा में फिर इसके अंदर randomization कर दो, ये भी हो सकता है, ठीक है। और स्टेटिस्टिकल मॉडलिंग भी कर सकते हैं जब हमारे पास में बहुत सारे confounders हों एक साथ, ठीक है। तो ये अलग अलग मेथड्स होते हैं। इसमें मोस्ट आइडियल हमारे पास में randomization यही पूछा जाता है बार बार, या तो आपसे एग्जाम में पूछेगा कि इनमें से which of the following is a method of confounder, तो उसमें तो कोई सा भी एक देगा, या which of the following is not a method, method to minimize a confounder, तो इनमें से कोई से तीन दे देगा और एक जो है कुछ और दे देगा, Blinding दे देगा जैसे, ठीक है। इसके बाद में मिनिमाइजेशन ऑफ नॉन confounder, तो नॉन confounder को मिनिमाइज करने का जो तरीका है, यानी कि जिस confounder को हम जानते हैं उसको मैच कर सकते हैं, तो उसके लिए Matching की जाती है। तो उसके लिए क्या करेंगे कि हम ऐसा करेंगे कि जो हमारा केस है और जो हमारे कंट्रोल है वो सिमिलर होने चाहिए। सर्टेन करेक्टर्स के, ऐसे करेक्टर्स के जिन करेक्टर को हमें लगता है कि ये करेक्टर confounder हो सकते हैं, जैसे हमारे को अगर एज कोई confounding factor हो सकती है तो उस केस में हम क्या करेंगे, सिमिलर एज के लोगों को ही लेंगे, है ना। जैसे हम कोई ऐसी स्टडी कर रहे हैं नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ की जिसमें ओल्ड एज नॉन एक confounding factor हो सकती है, तो हम क्या करेंगे, फिर हम ओल्ड एज के लोगों को उस स्टडी में नहीं लेंगे, मिडिल एज के लोगों को उस स्टडी के अंदर हम लेंगे, ठीक है। या कोई भी दूसरा कैरेक्टर हो तो मैच, Matching करनी है हमारे को उसमें। तो Matching क्या करती है, नॉन confounder को यहाँ से हटा देती है। एज वाला मैटर हो सकता है, स्मोकर्स हमको नहीं चाहिए स्टडी के अंदर, तो हम क्या करें, पूछ लें में हमारे कि हमको स्मोकर्स हटा दो, हमने हमको पता है स्मोकिंग के बारे में क्योंकि, या अल्कोहल के बारे में हमें पता है, या बर्थ ऑर्डर के बारे में पता है, तो जिन जो चीज़ें हमें पता है उनको हम स्टडी में यू हमारे पार्ट हमको लेना ही नहीं है, हम पूछ लेंगे, केस से भी पूछ लेंगे, कंट्रोल से भी पूछ लेंगे, दोनों से पूछ के उस मैच Matching कर देंगे कि भाई इनको हमको नहीं लेना स्टडी में, ठीक है। Then type क्या है Matching के, caliper matching, frequency matching, category matching, individual matching and pair matching.
कैलिपर Matching के अंदर हम क्या करेंगे, कैलिपर Matching के अंदर कैलिपर, कैलिपर का मतलब क्या होता है, आपने सब फिजिक्स में देखा होगा वन ईयर कैलिपर आता था। कैलिपर मतलब नापना किसी चीज़ के लिए, है ना, किसी चीज़ की रेंज, रेंज होती है ना जैसे किसी स्केल में, कैलिपर क्या एक स्केल होता है। तो यहाँ पे क्या करा कि हमने स्केल कर दिया स्टडी के ऊपर कंपैरिजन ग्रुप में कि specified distance, distance for a character, जैसे एज के लिए हम ले रहे हैं तो हम, हमको एज चाहिए 25 साल की उम्र के लोगों में हमको स्टडी कर रहे हैं, तो उसमें क्या करेंगे हम एक रेंज कर देंगे कि भाई 25 से 2 साल आगे और 2 साल पीछे तक के लोग भी इंक्लूड कर लो, 23 टू 27 ले लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके से Matching एज की हो जाती है। फ्रिक्वेंसी Matching के लिए क्या करते हैं, frequency distribution of matched character are similar in study and comparison group. तो स्टडी ग्रुप और कंपैरिजन ग्रुप के अंदर क्या करेंगे कि जो भी करेक्टर है उसका फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन दोनों ग्रुप में बराबर हो, यानी कि मान लो हमने स्मोकर लिए 30% स्मोकर हमने स्टडी ग्रुप में लिए तो कंपैरिजन ग्रुप में भी 30% स्मोकर्स होने चाहिए ओवरऑल, ठीक है। इसके बाद में कैटेगरी Matching, कैटेगरी Matching में क्या करेंगे हम एक सेम कैटेगरी के लोगों को लेंगे। अगर सब्जेक्ट्स में हमने माइन वर्क, माइन वर्कर्स लिए हैं कंट्रोल ग्रुप में, तो हम वहाँ पे स्टडी सब्जेक्ट में भी 50 हम माइन वर्कर्स ही लेंगे। अगर हम डॉक्टर्स पे स्टडी कर रहे हैं तो स्टडी ग्रुप में भी हम डॉक्टर्स को लेंगे, कंट्रोल ग्रुप में भी हम डॉक्टर्स को लेंगे। तो इस तरह से हम कैटेगराइजेशन कर देते हैं। इंडिविजुअल Matching में हम एक एक व्यक्ति को, एक एक पर्सन को कंपेयर करते हैं। जैसे हमारे कोई स्टडी में बोला कि we are doing a study on African population with age above 40 या ऐसा कुछ क्राइटेरिया बना देंगे, तो हम उसमें एक एक आदमी का डेटा देखेंगे। एक एक आदमी हमारे को उसमें अफ्रीकन कंटिनेंट का चाहिए, एज भी उतनी होनी चाहिए, तो सारे करेक्टर्स एक एक पर्सन के अंदर हम चेक करेंगे, उसको हम इंडिविजुअल Matching करेंगे कहेंगे। और एक होता है पेयर Matching. पेयर Matching के अंदर क्या होता है, इंडिविजुअल Matching करने के बाद में हम एक एक ग्रुप बना देते हैं, तो एक स्टडी से और एक कंपैरिजन ग्रुप से एक एक पर्सन को पेयर कर देते हैं, उनके ग्रुप पर उन्हीं को हम स्टडी करते हैं वन इज टू वन, है ना, इस तरीके से करेंगे। Then minimization of unknown confounder, है ना, ये गलत आ गया, sorry. Minimization of unknown confounder, unknown confounder, Jin confounders को हम नहीं जानते तो उनको हम कैसे मिनिमाइज करना है, तो उसके लिए randomization किया जाएगा, क्योंकि Matching तो कर ही नहीं सकते, हमको पता ही नहीं है कि कौन सा कैरेक्टर है, कौन confounder है, तो मैच क्या करेंगे, तो Matching तो पॉसिबल नहीं है। तो हम उस केस में क्या करेंगे, हम randomization करेंगे। तो randomization में क्या होता है कि स्टडी पार्टिसिपेंट को इक्वल चांसेस होते हैं, equal and non chance of falling into either experimental group और रेफरेंस ग्रुप। मतलब जो स्टडी सब्जेक्ट है, जो हमारा स्टडी सब्जेक्ट है वो एक्सपेरिमेंट ग्रुप में जाएगा या रेफरेंस ग्रुप में जाएगा, यानी कि कंट्रोल ग्रुप में जाएगा। मतलब दो ग्रुप होते हैं, एक एक्सपेरिमेंट ग्रुप और एक रेफरेंस ग्रुप, है ना। उसमें उसके इक्वल चांस होते हैं, बराबरी का मौका दिया जाता है। बराबरी का मौका कैसे दिया? वो randomization से दिया। स्टडी मतलब हमें खुद को भी नहीं पता होता, इन्वेस्टिगेटर को भी, कि कौन पेशेंट या कौन पर्सन एक्सपेरिमेंट ग्रुप में जाएगा या कौन रेफरेंस ग्रुप में जाएगा। ये बातें सिर्फ बाई चांस होती हैं, बाई चांस होती हैं। अब ये कैसे होती है बाई चांस, इसको अपन आगे डिस्कस करते हैं। हमारे यहाँ पर हमने एक समरी दिया है कि Blinding किसको रिमूव करता है, bias को। टाइम टाइप के हम पढ़ चुके हैं, single, double and triple. Matching किसको रिमूव करता है, नॉन confounding को रिमूव करता है। और इसके अंदर हम आ, पढ़ चुके हैं टाइप्स की, ये caliper, frequency, category, individual, pair matching होती है, ये हम पढ़ चुके हैं। इसके बाद में randomization में selection bias को रिमूव करता है, नॉन confounder को भी रिमूव कर देगा, नॉन confounder को भी रिमूव कर देगा। और इसके लिए मेथड जो है random number table, computer software, currency notes या लॉटरी मेथड, ये यूज किए जाते हैं। तो ये कैसे किया जाता है इसको मैं आप लोगों को समझा देता हूँ। next स्लाइड में खाली पेज ले लेते हैं। देखिए, जो सबसे सबसे पुराना मेथड है randomization करने का वो है flipping a coin. Flipping a coin मतलब हमारे पास में मान लो सौ लोग हैं, उनमें से पचास लोगों को हमें एक्सपेरिमेंट ग्रुप में डालना है और पचास लोगों को हमें उसको जो हमारे रेफरेंस ग्रुप में, कंट्रोल ग्रुप में डालना है। हम क्या करेंगे, एक एक आदमी को बुलाएंगे, सिक्का उछालेंगे, हेड आया तो उसको एक्सपेरिमेंट ग्रुप में डाल दिया, टेल आया तो उसको दूसरे ग्रुप में डाल दिया, हेड टेल हेड टेल करके हमने कर दिया। तो हेड आना या टेल आना ये बाई चांस है, है ना, और ये रेंडमाइज हो गया। तो जैसे फ्लिपिंग अ कॉइन एक पे हो गया। एक होता है random number table, जो कि मोस्ट कॉमन टाइप है, बेसिक है रैंडम नंबर, है ना। तो random number table, random number table क्या होती है, जनरली बुक्स में टेबल आती, random number table आती है। उसके अंदर क्या होते हैं, हम हमारे पास जैसे सौ लोग हैं तो उनको हमने एक से लेकर के सौ तक के नंबर दे दिए, one two three four five six ऐसे करके। अब random number table हमारे पास टेबल पहले से बनी बनाई है कि बुक के अंदर होती है टेबल, स्टेटिस्टिकल बुक्स के अंदर मिल जाती है, ऑनलाइन मिल जाती है। उस टेबल में लिखा होता है कि भाई किस नंबर वाले व्यक्ति को किस ग्रुप में डालना है, ठीक है। तो रैंडम रैंडमली होती है, उसमें कोई फिक्स नहीं होता, ठीक है। एक हमारे लॉटरी सिस्टम हो सकता है। लॉटरी सिस्टम में क्या होता है, वन टू हंड्रेड हमने लोगों को नंबर दे दिया और उनकी एक पर्ची बना के, एक चिट बना करके बॉक्स में डाल दी, है ना।
वन टू हंड्रेड। अब उसके बाद में सबकी चिट बना के डाल दी। अब उसमें हम रेंडमली एक एक लॉटरी करके एक एक निकाल रहे हैं कि ये एक्सपेरिमेंटल ग्रुप में जाएगा और ये हमारा स्टडी ग्रुप, हमारा कंट्रोल ग्रुप में जाएगा। तो वो लॉटरी सिस्टम से हो गया बाई चांस। या हम कंप्यूटर सॉफ्टवेयर से रैंडम नंबर निकाल सकते हैं, एक से सौ नंबर तक सबको दे दो और कंप्यूटर जिसको बोलेगा वो हो जाएगा। या एक एग्जांपल और मैं आप लोगों को बताता हूँ। जैसे कि हमारे पास में किसी स्टडी में चार लोग हैं, है ना, इन चारों को हमें जो है दो मेडिसिन देनी है, मेडिसिन ए और मेडिसिन बी। इनमें से दो हमें डालने हैं एक्सपेरिमेंट ग्रुप में और दो हमें डालने हैं स्टडी ग्रुप में, ठीक है। तो हमको इसको कैसे बना सकते हैं कि हमारे पास चार लोग हैं, वन टू थ्री फोर। तो पहले को हमने दी ड्रग ए, दूसरे को भी दे दी ड्रग ए, तीसरे को ड्रग बी, फोर्थ को ड्रग बी। अब next क्या परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन बन सकता है, ए बी ए बी या फिर ए बी बी ए, है ना, ये बन सकते हैं। तो ए के साथ स्टार्ट करके इसे आपको कितने बन गए, तीन बन गए। अब इस तरह से ले लो, B B A A, B A B A and B A A B, है ना। तो टोटल ये सिक्स टाइप के हमारे पास में चांसेस बन गए। अब इसके अंदर क्या हुआ, देखो आप, नंबर फर्स्ट जो पर्सन है उसमें तीन बार उसको ए ड्रग मिल रही है और तीन बार ही बी मिल रही है, यानी फिफ्टी फिफ्टी चांसेज हैं इसको ड्रग ए रिसीव होने के और ड्रग बी सी बी रिसीव होने के, यानी इक्वल चांसेज हैं और नॉन चांसेज है, फिफ्टी फिफ्टी चांसेज हमको पता है। दूसरे नंबर के पर्सन को देखो ए ड्रग कितने मिल रही है, वन टू थ्री, है ना, थ्री थ्री हो गया। थर्ड में देखो आप बी बी बी, यहाँ पे फिफ्टी फिफ्टी हो गया। फोर्थ पर्सन को देखो बी बी एंड बी, तो यहाँ पे इन चारों लोगों को ड्रग ए मिलने के चांस भी फिफ्टी परसेंट है, ड्रग बी मिलने के चांस भी फिफ्टी परसेंट है इसमें, है ना। तो यहाँ पे इसको अपन randomization इसको हमने बोला, ये परम्यूटेशन से हुआ, निकल के आया। तो ये मेथड्स होते हैं हमारे अलग अलग, ठीक है। तो ये खत्म हो गया नहीं भाई, पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्तों। अभी हमारे पास में एक चीज़ रह गई है, mediator, effect modifier and collinearity, ये तीन चीज़ क्या होती है। तो मीडिएटर क्या हुआ, किसी भी मीडिएटर मतलब किसको बोलते हैं मीडिएटर, जो बीच का होता है, हेल्प करता है बीच में। तो मीडिएटर क्या होता है कि ये रिस्क factor और डिजीज के डेवलपमेंट होने के बीच में कोई एक ऐसा मीडिएटर आ गया जो क्या कर रहा है, जो डिजीज को डेवलप करने में हेल्प कर रहा है। जैसे मल्टीपल सेक्स पार्टनर और सर्वाइकल कैंसर पे हम स्टडी करें तो उसमें एच पी वी वायरस जो है वो एक मीडिएटर का काम करता है, ठीक है। मल्टीपल सेक्स पार्टनर होंगे तो एच पी वी के ट्रांसमिशन के चांसेस बढ़ेंगे और सर्वाइकल कैंसर हो जाए, तो ये मीडिएटर हो गया।
एक हमारे पास इफेक्ट मॉडिफायर आता है जिसको हम इंटरेक्टर भी कहते हैं, ठीक। तो वो क्या होता है, ऐसा एक वेरिएबल है third variable that modify strength of association between exposure and outcome. जैसे asbestos in the study of estimation of risk of smoking for lung cancer. तो जो पर्सन स्मोकिंग कर रहा है उसमें हमें लंग कैंसर देखना है, अगर वो पहले से एस्बेस्टोसिस उसको हो रखा है तो चांसेस उसके बढ़ जाएंगे। तो ये हमारे पास में इफेक्ट मॉडिफायर हो गया, ये स्मोकिंग के इफेक्ट को बढ़ा है, ठीक है। एक हमारे पास में आती है कोलिनियरिटी। कोलिनियरिटी क्या होती है, दो इंडिपेंडेंट factors हैं, two independent factors highly correlated that it become difficult to distinguish that individual effect on disease and outcome. तो दो ऐसे इंडिपेंडेंट factor हैं जो इतने ज़्यादा कोरिलेट करते हैं एक दूसरे से कि उनके इफेक्ट को इंडिविजुअली हम आइडेंटिफाई नहीं कर सकते, जैसे कि एयर पोल्यूशन और urban area residence for the development of lung cancer. तो लंग कैंसर के डेवलपमेंट के लिए हम एयर पोल्यूशन को भी रिस्पॉन्सिबल ठहरा रहे हैं और अर्बन एरिया में हमारा रेजिडेंस है इस बात को भी हम रिस्पॉन्सिबल ठहरा रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें दोनों बहुत ज़्यादा सिमिलर है, अर्बन एरिया होगा तो एयर पोल्यूशन होगा ही होगा, है ना। तो इसलिए इन दोनों के इफेक्ट को हम इन अलग-अलग नहीं बता सकते, ठीक। तो ये हमारा ख़त्म होता है। इसके बाद हम MCQs पर आते हैं। तो number first MCQ, study reveal lesser incidence of carcinoma colon in pure vegetarian than in non vegetarian, in by which it was concluded that beta carotene is protective against cancer. So this may not be true because the vegetarian subject may be consuming high fiber diet which is protective against cancer. तो हम स्टडी तो कर रहे थे कार्सिनोमा कोलन की वेजिटेरियन नॉन वेजिटेरियन में, लेकिन हाई फाइबर डाइट एक अलग से factor निकल के आ गया। तो ये factor दोनों के साथ ही एसोसिएटेड है। तो इस तरह के factor को क्या कहते हैं हम, हम इस तरह के factor को confounding factor बोलते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर confounding factor हो जाएगा। दूसरा है confounding factor can be removed by, तो कैसे निकाल सकते हैं confounding factor को, Matching कर सकते हैं या इक्वली आप असाइन कर दो confounders को, तो ऑल ऑफ the above answer है इसका। Then berkesonian bias क्या है, तो हॉस्पिटल रेट वाला ऑप्शन देख लो। थर्ड ऑप्शन है different of rate of admission to hospital to different disease. इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर है, a study has been done to establish relationship between smoking and lung cancer. It was found that association was more in people who exercise less and less in people who exercise more. तो यहाँ क्या हुआ कि हम स्मोकिंग का किससे रिलेशन देख रहे हैं, लंग कैंसर के साथ में रिलेशन देख रहे हैं। तो क्या ये confounder है, पहली बात तो देखो, तो एक्सरसाइज है ना, एक्सरसाइज है और एक रिस्क factor लिया स्मोकिंग और एक रिस्क factor लिया लंग कैंसर।
तो मुझे बताओ कि एक्सरसाइज का स्मोकिंग से क्या लेना देना है, क्या कुछ कोई रिलेशन हो सकता है कि बिल्कुल नहीं हो सकता कि भाई एक्सरसाइज स्मोकिंग के लिए बिना मुझसे एक्सरसाइज नहीं होती, ऐसा तो कोई बोलेगा नहीं। तो ये तो confounder तो हो ही नहीं सकता। तो यहाँ पर ये bias भी नहीं है। तो ये क्या है, कोलिनियर भी नहीं। कोलिनियर के लिए क्या हमारी शर्त होनी चाहिए कि दोनों चीज़ें इतनी एक दूसरे से जुड़ी हों कि उनमें डिफ्रेंशिएट करना मुश्किल हो जाए, वो भी नहीं है। तो ऑप्शन तो हमारे पास इफेक्ट मॉडिफायर ही बचा वैसे। फिर भी हम ये कह सकते हैं कि स्मोकिंग और कैंसर के बीच में अगर एक्सरसाइज हमारे पास बीच में आ गया तो जो लोग एक्सरसाइज करेंगे तो उनके लंग्स की कैपेसिटी बढ़ेगी, है ना, तो उसमें लंग कैंसर के डेवलपमेंट के चांसेस हमारे पास कम हो जाएंगे, इसलिए इसको इफेक्ट मॉडिफायर हम मानेंगे। ठीक है। Then matching is done to remove confounding factor के लिए करते हम पढ़ चुके हैं। All true regarding confounding factor except क्या सही नहीं है इसका मतलब, तो it is associated with exposure under investigation, it is distributed equally in study and control group. तो इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन तो नहीं होता, हमने तो ये बोला अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूटेड होता है, तो यही आंसर है इसका भी। ठीक है। Then what is the purpose of randomization in clinical trial, क्यों करते हैं randomization, पढ़ो इसको। To equalize the effect of variables, thus guarding against bias, बिल्कुल सही बात है, यही आंसर सही है इसका। Next ऑप्शन क्या है, to allow inter inferential statistics, कोई लेना देना नहीं है इसका। To guard against placebo effect, इसका कोई लेना देना नहीं है। To guard against ethical problem in the allocation of patient to experimental, ethical problem से कोई लेना देना नहीं है, तो ए आंसर ही सही है इसका। Then random in randomization in clinical trial means, तो इक्वल एंड नॉन चांसेस, ये हम पढ़ चुके हैं, दोनों के इक्वल एंड नॉन चांसेस हैं। Then selection bias can be eliminated by, तो selection bias को एलिमिनेट करने के लिए हम क्या करते हैं, हम randomization करते हैं selection bias को एलिमिनेट करने के लिए। ठीक है। Then following is not a benefit of randomization, तो रिडक्शन ऑफ bias, बिल्कुल bias कम हो जाता है। Ensure comparability of both drugs, both groups, बिल्कुल कंपेरेबिलिटी बढ़ जाएगी। फैसिलिटेड blinding, ये भी हो जाएगा। Increase external validity of study, तो एक्सटर्नल वैलिडिटी से कोई लेना देना नहीं है आरसीटी का, randomization का, तो इसका आंसर डी होगा। ठीक है, तो ये हमारा लेक्चर खत्म होता है। Thank you for watching my video, please subscribe and share.